C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ पाँच, रहीम के दोहे।
पृष्ठ संख्या 45।
रहीमन देखी बड़ेन को, Laghu न दीजिए डारी। जहाँ काम आवे Sui, कहा करे तलवारी।
तरुवर फल नहीं खात हैं, सरवर पियहि न पान। कही रहीम पर काज हित, Sampatti संचहि सुजान।
रहीमन धागा Prem का, मत तोड़ो छिटकाए। टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ पर जाए।
रहीमन पानी राखिए, बिनु पानी सब सून। पानी गए न ऊबरे, मोती मानुष चून।
रहीमन विपदा हो भली, जो थोरे दिन होए। हित अनहित या Jagat में, जानी परत सब कोय।
रहीमन जिह्वा बावरी, कही गई सरग पाताल। आप तो कहीं भीतर रही, जूती खात Kapaal.
कही रहीम Sampatti सगे, बनत बहुत बहुरीत। विपति Kasauti जे कसे, ते ही सांचे मीत। कवि अब्दुल रहीम खान खाना। संदर्भ रहीम ग्रंथावली, संक्षेपित विद्या निवास मिश्र।
इस पृष्ठ के दाहिनी तरफ सबसे ऊपर एक चित्र है, जिसमें एक गुरु अपने शिष्यों को दोहे सुना रहा है। पृष्ठ संख्या 46।
इस पृष्ठ में सबसे ऊपर एक चौकोर बना है, जिसके अंदर बाईं ओर ऊपर की ओर लिखा है कवि से परिचय, और दाईं ओर उसी कवि का चित्र बना है। रहीम भक्ति काल के एक प्रसिद्ध कवि थे। ऐसा माना जाता है कि उनका जन्म सोलहवीं शताब्दी में हुआ था। उन्होंने नीति, भक्ति और Prem संबंधी रचनाएं की। उन्होंने अवधी और ब्रज भाषा दोनों में कविताएं लिखी हैं। रहीम रामायण, महाभारत आदि प्रसिद्ध ग्रंथों के अच्छे जानकार थे। उनकी मृत्यु सत्रहवीं शताब्दी में हुई थी। आज भी आम जनजीवन में उनके दोहे बहुत लोकप्रिय हैं।
पाठ से मेरी समझ से क यहां दिए गए प्रश्नों का सबसे सही सटीक उत्तर कौन सा है, उसके सामने तारा बनाइए। एक, रहीमन जिह्वा बावरी, कही गई सरग पताल, आप तो कहीं भीतर रही, जूती खात Kapaal. दोहे का भाव है, एक, सोच समझकर बोलना चाहिए। दो, मधुर वाणी में बोलना चाहिए। तीन, धीरे धीरे बोलना चाहिए। या चार, सदा सच बोलना चाहिए। अब आप सबसे सही यानी सटीक उत्तर के सामने तारा बनाइए। दो, रहीमन देख बड़ेन को Laghu न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे Sui, कहा करे तलवारी। इस दोहे का भाव क्या है? एक, तलवार Sui से बड़ी होती है। दो, Sui का काम तलवार नहीं कर सकती। तीन, तलवार का महत्व Sui से ज़्यादा है। या चार, हर छोटी बड़ी चीज़ का अपना महत्व होता है। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने यही उत्तर क्यों चुना। पृष्ठ संख्या सैंतालीस।
मिलकर करें मिलान। पाठ में से कुछ दोहे स्तंभ एक में दिए गए हैं और उनके भाव स्तंभ दो में दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और रेखा खींचकर सही भाव से मिलान कीजिए। स्तंभ एक के नीचे लिखा है, एक, रहीमन धागा Prem का मत तोड़ो छिटकाए, टूटे से फिर ना मिले मिले गांठ परी जाए। दो, कहे रहीम Sampatti सगे, बनत बहुत बहुरीत, विपति Kasauti जे कसे, ते ही सांचे मीत। तीन, तरुवर फल नहीं खात हैं, सरवर पियही न पान। कहे रहीम पर काज हित, Sampatti संचही सुजान। और स्तंभ दो के नीचे लिखा है, एक, सज्जन परहित के लिए ही Sampatti संचित करते हैं। दो, सच्चे मित्र विपत्ति या विपदा में भी साथ रहते हैं। तीन, Prem या रिश्तों को सहेज कर रखना चाहिए।
पंक्तियों पर चर्चा। यहाँ दिए गए दोहों पर समूह में चर्चा कीजिए और उनके अर्थ या भावार्थ अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क, रहीमन विपदाहु भली, जो थोरे दिन होए, हित अनहित या Jagat में जानी परत सब कोय। ख, रहीमन जिहवा बावरी, कही गई सरग पताल, आप तो कहीं भीतर रही, जूती खात Kapaal. सोच विचार के लिए दोहों को एक बार फिर से पढ़िए और इनके बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। एक, रहीमन धागा Prem का मत तोड़ो छिटकाए, टूटे से फिर ना मिले मिले गांठ परी जाए। पृष्ठ संख्या 48। क, इस दोहे में मिले के स्थान पर जुड़े और छिटकाए के स्थान पर चटकाए शब्द का प्रयोग भी लोक में प्रचलित है। जैसे, रहीमन धागा Prem का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े जुड़े गांठ पड़ जाए। इसी प्रकार पहले दोहे में डारी के स्थान पर डार, तलवारी के स्थान पर तलवार और चौथे दोहे में मानुष के स्थान पर मानस का उपयोग भी प्रचलित है। ऐसा क्यों होता है? ख, इस दोहे में Prem के उदाहरण में धागे का प्रयोग ही क्यों किया गया है? क्या आप धागे के स्थान पर कोई अन्य उदाहरण सुझा सकते हैं? अपने सुझाव का कारण भी लिखिए। दो, तरवर फल नहीं खात हैं, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित, Sampatti संच ही सुजान। इस दोहे में प्रकृति के माध्यम से मनुष्य के किस मानवीय गुण की बात की गई है? प्रकृति से हम और क्या-क्या सीख सकते हैं?
शब्दों की बात। हमने शब्दों के नए-नए रूप जाने और समझे। अब कुछ करके देखें। शब्द संपदा। Kavita में आए कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। इन शब्दों को आपकी मातृभाषा में क्या कहते हैं, लिखिए। यहाँ पर दो स्तंभ दिए गए हैं। पहले स्तंभ का शीर्षक है Kavita में आए शब्द और उसके नीचे लिखे शब्द हैं तरुवर, विपति, छिटकाए, सुजान, सरवर, सांचे, Kapaal. ये सारे शब्द अलग-अलग पंक्तियों में लिखे हैं। दूसरे स्तंभ का शीर्षक है मातृभाषा में समानार्थक शब्द। आपको इन दिए गए शब्दों के समानार्थक शब्द अपनी मातृभाषा में लिखने हैं।
पृष्ठ संख्या उनचास।
शब्द एक, अर्थ अनेक। रहीमन पानी राखिए, बिनु पानी सब सून। पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून।
इस दोहे में पानी शब्द के तीन अर्थ हैं, सम्मान, जल और चमक। इसी प्रकार कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। आप भी इन शब्दों के तीन तीन अर्थ लिखिए। आप इस कार्य में शब्दकोश, इंटरनेट, शिक्षक या अभिभावकों की सहायता भी ले सकते हैं। शब्द हैं कल, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, पत्र, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, कर, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, फल, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान।
पाठ से आगे आपकी बात। रहीमन देख बड़ेन को Laghu न दीजिए डार, जहाँ काम आवे Sui कहा करे तलवार। इस दोहे का भाव है, न कोई बड़ा है और न ही कोई छोटा है। सबके अपने अपने काम हैं, सबकी अपनी अपनी उपयोगिता और महत्ता है। चाहे हाथी हो या चींटी, तलवार हो या Sui, सबके अपने अपने आकार प्रकार हैं और सबकी अपनी अपनी उपयोगिता और महत्व है। सिलाई का काम Sui से ही किया जा सकता है, तलवार से नहीं। Sui जोड़ने का काम करती है, जबकि तलवार काटने का। कोई वस्तु हो या व्यक्ति, छोटा हो या बड़ा, सबका सम्मान करना चाहिए। अपने मनपसंद दोहे को इस तरह की शैली में अपने शब्दों में लिखिए। दोहा पाठ से या पाठ से बाहर का हो सकता है। पृष्ठ संख्या पचास।
सरगम, रहीम, कबीर, तुलसी, वृंद आदि के दोहे आपने दृश्य श्रव्य टीवी रेडियो माध्यमों से कई बार सुने होंगे। कक्षा में आपने दोहे भी बड़े मनोयोग से गाए होंगे। अब बारी है इन दोहों की रिकॉर्डिंग, ऑडियो या विजुअल की। ये रिकॉर्डिंग सामान्य मोबाइल से की जा सकती है। इन्हें अपने दोस्तों के साथ समूह में या अकेले गा सकते हैं। यदि संभव हो तो वाद्य यंत्रों के साथ भी गायन करें। रिकॉर्डिंग के बाद दोहे स्वयं भी सुने और लोगों को भी सुनाएँ। रहीम, वृंद, कबीर, तुलसी, बिहारी आदि के दोहे आज भी जन जीवन में लोकप्रिय हैं।
दोहों का प्रयोग लोग अपनी बात पर विशेष ध्यान दिलाने के लिए करते हैं। जब दोहे समाज में इतने लोकप्रिय हैं तो क्यों ना इन दोहों को एकत्र करें और अंत्याक्षरी खेलें। तो अपने समूह में मिलकर दोहे एकत्र कीजिए। इस कार्य में आप इंटरनेट, पुस्तकालय और अपने शिक्षकों या अभिभावकों की सहायता भी ले सकते हैं।
आज की पहेली। एक, दो अक्षर का मेरा नाम, आता हूँ खाने के काम, उल्टा होकर नाच दिखाऊँ, मैं क्यों अपना नाम बताऊँ? दो, एक किले के दो ही द्वार, उनमें सैनिक लकड़ीदार, टकराएँ जब दीवारों से, जल उठे सारा संसार। खोजबीन के लिए रहीम के कुछ अन्य दोहे पुस्तकालय या इंटरनेट की सहायता से पढ़ें, देखें व समझें।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar, वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.